दोस्त अगर आपको जानना है एसी डिमोट के सबसे पाउरफुल मूट टर्वो मूट के बारे में तो आईए आपका दिल से स्वागत है आज की इस वीडियो में आपका बहुत ही कुछ इंपोर्टन सवालों का सही जवाब मिलने वाला है तो दोस्तो ये सब तम्हें आपको बताउंगा इस वीडियो को अगर इस वीडियो को एंड तक देखते हैं तो आपके लिए रहेगा बहुत अच्छा बोनॉस मतलब आपके AC के remote में कही अलग-अलग moods होते हैं, कुछ अलग-अलग symbols होते हैं, उसके बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं, और कुछ सही जानकारी दूँगा, जिससे आपको समझने में असानी होगी, और आप अच्छे से अपने AC को use कर पाएंगे, जिससे आपका AC बह और ज्यादा कमाएगा, उसके लिए भी दोस्तों मैंने एक dedicate वीडियो बना रखा है, यह वीडियो भी दोस्तों आप आप आई बटन में मिल जाएगा, और यह दोनों वीडियो का link दोस्तों इस वीडियो का discussion में आपको दे दूँगा, आप जाके check out कर सकते हैं, लेकिन यह लगे तो fit जाए स्री राम, चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं, तो आपका सबसे important सवाल, what is turbo mood in AC, AC का turbo mood आखिर क्या है, तो दोस्तों turbo mood क्या है, इसको बताने से फ़ले में आपको बता दू, यह turbo mood दोस्तों हर AC में नहीं दिखता है, कुछ high range वाले AC में ही दिख अब मैं आपको बताना चाहूंगा यह turbo mood क्या है, यह turbo mood एक ऐसा function होता है, जिस function में AC का हर एक part अपना maximum level पे काम कर, जैसे AC का fan, compressor, अपना maximum output है, वो देता है, यह function यूज़ करने से बहुत ही जल्द आप अपने room को chill कर सकते, क्योंकि इस mood पे आपका AC का maximum power है, वो आपको द 30 मिनिट के लिए AC अपना maximum output देता है, जिससे आपका room पूरा chill हो जाता है, उसके बाद जैसे यह 30 मिनिट क्रॉस करता है, यह automated switch करके normal mode पे आ जाता है, तो guys उमीद है आपको समझ में आ गया होगा AC का turbo mode क्या होता है, clear, I hope कोई doubt ने रह गया हो, अब चलिए आगे बढ़ते ह AC का turbo mode आखिर कभ यूज करने चाहिए, तो मैं आपको बता दू, यह AC का turbo mode यूज करनेगा कोई specific time नहीं होता है, आप जब चाहो यूज कर सकते हो, but most of the cases जब हम दोस्तों ठक हार के घर आते हैं कहीं बार से, तब हम यूज करते हैं इसको बहुत ही जल्द अपना room को chill करने क और फिर कोई भी mood पर यूज कर रहे हो, और गलती से यह turbo mode का button प्रेस कर देते हैं, तो कोई दिकत नहीं है, क्योंकि यह specific time के लिए turbo mode काम करता है, यह भी दोस्तों एक तरह का auto mood होता है, जिसमें आप चाहा के भी setting नहीं on कर सकते, जब इस turbo mode को आप on करते हैं, आपका AC का minimum temperature मतलब 16 पर यह set हो जाता है, इस पर आप कमबेसी नहीं कर सकते, तो एक तरह से auto mood ही बोल सकते हैं, पर यह normal mood से काफी powerful होता है, तो मैं आपको बता दू, हर एक चीज का benefit भी होता है, और नुकसान भी होता है, अगर आप इसको अच्छे से यूज करो, तो आपके लिए फाइ तो जैसे कि आप समझे कि AC का taro mood पे, आपका AC का compressor high level पे, high power के साथ यूज होता है, अपना maximum output देता है, अपना fan, अपने हर एक part को maximum काम पे लगा देता है, तो आप इसे तभी यूज करो जब emergency case हो, मतलब आपको जब लगे कि बहुत जल्द आपको room को chill करना है, तभी आप पर आप अगर इसे continue use करते हैं, तो आपका AC का compressor खराब हो सकता है, मैं यह नहीं करूंगा कि आपका AC का compressor खराब हो ही जाएगा, लेकिन 60-70% case में खराब हो जाता है, क्योंकि आप खुद सोचो, का compressor है, वो maximum level पे काम कर रहा है, तो उसको company कुछ सोच के ही, कुछ specific time के लिए बनाये गया है, 30 minute, 20 minute, अगर इसका नुकसान नहीं होता, तो company इसको normal mood के जैसे बना सकता था, क्यों 30 minutes के लिए बनाये गया है, इस चीज़ से आप समझ सकते हो, कि यह tarow mood को हर वक्त use करने का नहीं है, कुछ-कुछ time के लिए आप इसको use कर सकते हैं, इसका एक example में आपको बताना चाहूंगा, मानलो आपको दौडने के लिए कहा गया, ठीक है, अब आप जब normal दौडना शुरू करो, उस time से लेकर 5-10 minutes का अंदर आप अपना जो maximum speed, वो achieve कर लोगे, maximum running speed क्या होता है, एक human का 30-35 km, लेकिन मानलो आपको कहीं पे दोस्तों कोई punishment मिला, और आपको कहा गया कि आप दौडना श्टार्ट करो, पर आप एकदम से 35 km पे अप दौड़ो, क्या ये possible है, नहीं possible है, तो उमीदा आप समझ गया होंगे कि टर्बो मूड से क्या नुकसान होता है, और टर्बो मूड से कैसे आपका AC खराब हो सकता, अब आपका लास्ट रवाल था, तर् आपका AC का power जो बहुत enhance हो जाता है, आपका AC का compressor अपना output जो है, पूरा एकदम maximum level पे देता है, तो definitely आपका बिजली भी दोस्तो maximum level पे ये खाएगा, उस calculation से आप अगर टेरो मूड को यूज करते हैं, तो definitely आपका बिजली का बिल जादा आएगा, और बिजली ये खापत भ बहुत ही कमाएगा, तो उसके लिए दोस्तों वह अला वीडियो जरूर देख लेना, तो दोस्तों अमीद है, आप समझ गया होंगे, मैंने आपका हर एक सवाल का सही answer देने का कोशिस किया है, आपको समझाने का कोशिस किया है, अमीद आप समझ गया होंगे, अब मैं जैसे अचिशि, ड्राइव मूड, ड्राइव मूड में आपको सी पंखे का सिमबॉल देखने को मिलता है, और इस मूड पर कमप्रिसर ऑफ रहता है, और सी फैन उन रहता है, तो इस पे कूलिंग नहीं होता है, सेकन्ड होता है climate मूड, जिसमें आपको एक drop का सिमबॉल देखने क मिलता है तो यह मूड कब काम आता है जब बाहर में 12 हो आपके घर के अंदर monster हो तब यह मूड क्या करता है cooling तो करता है room को साथ Members घर का जो मौस्चर है उसको बहार निकालते हैं तो ये मूड उस टाइम काम आता है खड होता है ओलिंग मोड जो कि दूसतर संधार को सिंपल को मिलता है ये मोड में एजी दिरे-दिरे कुलींग बचाता है तो मैं तो कहूंगा कि आप एनरजी सेविंग मूट पे यूज करो और ज्यादा टेरो मूट को यूज ना करो यही बेटर है तो दोस्त उम्हीद करता हूं आपको अपना सवाल का जवाब मिल गया होगा बहुत ही अच्छे से अगर यह वीडियो आपको इंफ्रमे बिल बहुत कम आए उसके लिए दोस्ते यह वीडियो देख लेए चलिए दोस्तों मिलते हैं इस वीडियो पर